सुहज आज हम बात करने वाले वर्क्षिट नमबर 20 की जो 1908 को रिलीज हुई है क्लास A10 साइंस की हिंदी मेडियम की उसके अंदर हम विद्यूत जो है उसका आगे का पार्ट करेंगे विद्यूत के आगे के पार्ट में हम प्रतिरोधकों का जो संयोजन है वो करेंगे तो प्रतिरोधकों का संयोजन दो तरों में होता है तो श्रेणी करम में और एक पार्ट करम में श्रेणी करम में हम उनको एक के साथ एक लड़ी के अंदर जोड़ते जाते है जैसे माला के अंदर मोती फिरोई जाते है और पाश्रव करम में क्या होता है उनको अलग लग मतलब एक दूसरे के सामने लगाया जाता है ठीक है उसके बाद में अपने जो note करना है वो है formula ये वाला श्रणी करम के लिए और पाश्रव करम के लिए ये वाला formula that is श्रणी करम में हम बोलते है र is equals to r1 plus r2 plus r3 और 1 by r is equals to 1 by r1 plus 1 by r2 plus 1 by r3 इतने भी हो सकते एन हो सकते हैं ठीक है दूसरी चीज जो आपने याद रखनी है श्रणी के अंदर जो आपका आप बोलते हैं कि विद्यूत धारा जो है ठीक है वो बदलती है ठीक है और जो आपका potential अंतर होता है ठीक है जो potential अंतर यहां पे होता है वो से आपका वैसा ही रहता है वो नहीं बदलता है ठीक है दूसरा आपके यहां के अंदर जो विद्यूत धारा विभिन विद्यूति जो है वो बदलती है यांकि जो हमने पहले पीछे किया था यहां पे जो आपका आई है वो बदलेगा और यहां पे आपका वी है वो बदलेग एक 4 ओम प्रतिरोध का चालक 6 वोट की बैटरी के साथ संयोजित है ठीक है इनको संयोजित क्या गया है परिकलत प्रकलित कीजिए पहला कि कुल प्रतिरोध कितना है तो आप 20 ओम प्लस 4 ओम कर दीजिए आपका टोटल जो है प्रतिरोध है वो आजेगा 24 ओम उसके बाद में बैटरी के टर्मीनल के बीच का जो विभांतर है विभांतर यानि कि वी की वैल्यू आपने निकालनी है वो हमें 6 ओम दिया हुए और वी की वैल्यू से आप ओम का जो नियम है वो लगाके आई निकाल सकत जो आपका उत्तर आगया दूसरे की बात करते हैं तो नीचे आपको चितर दिया गया उसमें प्रतिरोध को लगाया गया है एक 5 ओम का है आर्टू आपका 20 ओम का है आर्थ्री आपका 30 ओम का है और वी की वैल्यू यहाँ पर आपको दिय हुई है 12 ओम ठीक है 12 वोल्ट आप इनने परिप्रत का प्रतिरोध पता करना है ठीक है अब यहां पर आपको दिख रहा है कि पार्षव करम में इनको लगाया गया तो पार्षव करम का फोमुला होता है 1 by R is equals to 1 by R1 plus 1 by R2 plus 1 by R3 सबको आप जोड़ोगे उनका LCM लोगे तो आपके पास उतर आएगा 3 ओम ठीक है उसके बाद में बात करते हैं जो आपको अभ्यास के प्रशन दिये हैं उनमें उसमें पहला प्रशन है आपका कि एक 9 वार्ट की जो बैटरी है वो इतने सारे जो र कूल R की वैल्यू निकाल लेंगे ठीक है कूल R क्या होगा R1 प्लस R2 प्लस R3 ठीक है यहां पर हम कूल R निकाल लेंगे कूल R किसके बराबर होगा सबको जोड़ दो जितने भी आपको प्रतिरोध दिये हुए हमारे पास अंसर आजेगा 13.4 ओम उसके बाद में V की उसको calculate करना यानि कि प्रतेक प्रतिरोध से प्रवाहित विद्यूत धारा हमने निकालनी है कि हरेक प्रतिरोध में से कितनी धारा जो है वो प्रवाहित हो रही है और परिपत में प्रवाहित कुल विद्यूत धारा जो है वो हमने निकालनी है तो उसके लिए देखते उसके से डिवाइड करोगे तो आपका i3 आजेगा और इन सब को आप जब मिलाद होगे तो आपके कुल जो विद्युद्धारा प्रवाहित हो रही है वो आजेगी जहनी कि i1 प्लस i2 प्लस i3 2.4 प्लस 1.2 प्लस 0.4 is equal to 4 ampere ठीक है ये होगे दो कोशिन हमारे तिसरा कोशिन देखत क्या होगा यदि चृत्तर ए में प्रतेग प्रतिरोघ्डग 1ोм का है और चृतर बी में प्रतेग-प्रतिरोघ जो है तीनों का है ठीक है इसमें अलग लग लगेंगे आपका श्रेणी भी लगेगा और पार्शे उकरम भी लगेगा तो उसके लिए देखती है हम solve करते हैं इसको, पहले 1 upon Rx निकाल लेंगे हम, ठीक है X वाला तो तीनों को add कर देंगे, एक-एक वाले को तीनों को add करेंगे, तो 3 आजेगा हमारे पास, तो Rx किसके equal आगया, 1 by 3 के Ry कितना आएगा, 1 ही आएगा जितना आपको दिया हूँ, और Rz कितना आएगा, फिर 1 by 3 ही आएगा ठीक है, उसके बाल में बात करते हैं, टोटल की, तो टोटल में हम Rx प्लस Ry प्लस Rz को है कुल को निकालना है, तो इन सबको add कर देंगे, इन सबको plus कर देंगे, ठीक है, जोड देंगे आपस में तो 5 बटा 3, यानि कि 1.66 ओम हमारा अंसर आजेगा, ठीक है उसी के B-part की बात अगर हम करते हैं, तो Rx कितना आया, 3 प्लस 3, 6 ओम हो गया, ठीक है और Ry हमें 6 ओम दिया हुए, तो Rx प्लस Ry, 6 प्लस 1 बटा 6, कितना बन गया, 1 बटा 3 तो R equivalent जो है, यानि कि कुल प्रतिरोध जो है, वो हमारे पास किसके equal आगया, 3 ओम के equal आगया, ठीक है अगरी बात करते हैं, लास्ट question की कि 116 ओम प्रतिरोध के कितने प्रतिरोध को को 500 करम में संयोजित करें कि 220 वर्ल्ट के विध्यो त्रोध में संयोज़न से पाँच ओम एम्पियर विध्यो धारा पर वाही तो किसने हमें बताना है कि 176 ohm प्रतिरोध के हमने कुल कितने जो प्रतिरोध है वो लगाने है तो यहाँ पर आपको दिया हुआ है i की value दी हुई है 5 ampere v की value दी हुई है 20 volt तो वहाँ से आप क्या कर सकते हो v by i करोगे तो r की value आज़ेगा 20 v by i तो 220 बटा 55 ohm ठीक है तो उनको पार्शोवकरव में लगाना है तो पार्शोवकरव का formula होता है ठीक है यह वाला यहाँ से n आज़ेगा तो यहाँ पर 1 by r जो हो हमारा n by r के equal हो गया ठीक है यह 1 by r equivalent ठीक है तो यहाँ से आपके पास n की value आगी r by r equivalent 176 को चुमाली से भाग कर देना तो n की value आज़ेगी 4 तो हमें कितने प्रतिरोधक चाहिए 4 प्रतिरोधक यहाँ पर चाहिए तो यह था हिंदी medium में वक्षित नमबर 20 का solution class दस्वी विज्ञान के लिए